प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं विश्व के सबसे आपराधिक देशों की 2023 रैंकिंग में भारत किस स्थान पर है? तो आंसर होगा 77 नंबर पे। तो अभी वर्ल्ड ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने दुनिया के सबसे आपराधिक देशों की रैंकिंग जारी की है और इसमें टॉप पर है वेनेजुएला, सेकंड नंबर पे पापुआ न्यू गिनी और तीसरे स्थान पे अफगानिस्तान है। भारत, भारत 77 नंबर पे है, जबकि अमेरिका 55 पे है तो यूके 65 पे और जापान, जापान 135 नंबर पर है। मतलब यहाँ पे आप ऐसे देखो जिसकी रैंक ज्यादा है वो कम आपराधिक देश है। अपराध जैसे कि भ्रष्टाचार, मादक पदार्थों की तस्करी, अपहरण और हत्या जैसे अपराध, इन सभी को कंसिडर करके ये रैंकिंग तैयार की गई है। तो भारत की रैंक 77 है और सबसे ज्यादा आपराधिक देश बताया गया वेनेजुएला को। अभी चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंडेक्स रिपोर्ट में भारत कौन से स्थान पर है? तो आंसर होगा पांचवें स्थान पे। तो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने ये एआई इंडेक्स रिपोर्ट को जारी किया, जिसके अनुसार भारत 2022 में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित उत्पादों और सेवाओं की पेशकश करने वाले स्टार्टअप्स द्वारा प्राप्त निवेश के मामले में पांचवें स्थान पर है। भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप्स को कुल राशि के रूप में 3.24 अरब डॉलर का निवेश मिला है और इस तरह से भारत ने साउथ कोरिया, जर्मनी, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया को भी पीछे छोड़ दिया है। रिपोर्ट के अनुसार बात करें तो भारत में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप्स को अगर 2013 से लेकर के 2022 तक हम कंसीडर करते हैं तो टोटल 7.73 अरब डॉलर की फंडिंग मिली है। तो इस हिसाब से या इस पीरियड में अगर आप बात करोगे 2023 से लेकर 2022 तक में, तो निवेश के हिसाब से भारत की रैंक छठी होती है। लेकिन हम तो प्रश्न में 2022 के डेटा को कंसिडर कर रहे हैं, यानी कि 2022 में जो निवेश हुआ है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप्स में, तो उस हिसाब से तो भारत पांचवें स्थान पर है और वही डेटा आपको ध्यान रखना है। टॉप पर अमेरिका है, दूसरे नंबर पे चाइना है और तीसरे पे है यूके। भारत पांचवें स्थान पर है, तो ये आपको ध्यान रखना है। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, हाल ही में जारी दुनिया के सबसे अच्छे सार्वजनिक परिवहन वाले शहरों की सूची जारी की गई, इसमें किस भारतीय शहर को भी शामिल किया गया? तो आंसर होगा मुंबई। तो अभी लंदन के मीडिया आउटलेट टाइम आउट ने दुनिया के सबसे अच्छे पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाले 19 शहरों की सूची जारी की है, जिसमें भारत का एकमात्र शहर मुंबई भी शामिल है। और इन 19 शहरों की लिस्ट में टॉप पर कौन है? तो जर्मनी का बर्लिन है, दूसरे नंबर पे चेक रिपब्लिक की कैपिटल प्राग है और तीसरे नंबर पे जापान का टोक्यो है।
मुंबई कौन से स्थान पर है? आखिरी पे, 19वें स्थान पर है। तो इस सर्वे में यह बताया गया कि बर्लिन में सबसे विश्वसनीय, सुरक्षित और आरामदायक सार्वजनिक परिवहन नेटवर्क है। चलिए फिर बताइए, हाल ही में फ्रीडम हाउस इंडेक्स 2023 में किस देश को दुनिया के सबसे कम आज़ाद देश का दर्जा मिला? तो आंसर होगा तिब्बत। तो अमेरिकी संस्था है फ्रीडम हाउस, इसकी फ्रीडम हाउस इंडेक्स रिपोर्ट आई है। इसमें दुनिया के सबसे कम आज़ाद देशों के बारे में बताया गया है और इसमें टॉप पर है तिब्बत, यानी कि तिब्बत को दुनिया का सबसे कम आज़ाद देश बताया गया। तो याद रखना, रिपोर्ट जारी की है फ्रीडम हाउस ने। इस रिपोर्ट का नाम है freedom in the world index 2023 और इस रिपोर्ट में साउथ सुडान और सीरिया के साथ तिब्बत को दुनिया का सबसे कम मुक्त देश के रूप में स्थान दिया गया। तिब्बत के नागरिकों पर चीनी सुरक्षा बलों का सख्त पहरा है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि तिब्बत में रहने वाले लोगों को बुनियादी मानवाधिकार भी नहीं मिल रहा है। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में गठित भारत की पहली नेत्रहीन महिला क्रिकेट टीम की कप्तान कौन बनी है? तो आंसर होगा सुषमा पटेल। तो याद रखना, अभी भारत की पहली महिला नेत्रहीन क्रिकेट टीम की घोषणा की गई है और इसकी कप्तान बन गई है सुषमा पटेल। ये मध्य प्रदेश की है। तो पहली बार ऐसा हुआ तो नाम इंपॉर्टेंट है। इनका जो पहला मैच है ये किस देश के साथ होगा ये भी पूछा जा सकता है, तो आंसर होगा नेपाल के साथ। अच्छा, इसी तरह से अभी आपको याद आएगा, अभी दिसंबर 2022 में पुरुषों का blind T twenty world cup हुआ था भारत में, उसको भारत ने जीता बांग्लादेश को हरा करके। और अभी इसी का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था युवराज सिंह को, याद है आपको? अभी हमने पढ़ा था वुमेन्स प्रीमियर लीग 2023 जिसको मुंबई इंडियंस ने जीता है, जिसकी कप्तान कौन है? हरमनप्रीत कौर हैं। और मुंबई इंडियंस ने किसको हराया? दिल्ली कैपिटल्स को, जिसकी कप्तान है ऑस्ट्रेलिया की मैग लेनिंग। इस बार टोटल कितनी टीमें खेली है? पाँच टीमें खेली है। टाइटल स्पॉन्सर है टाटा। सबसे महँगी प्लेयर कौन रही? स्मृति मंधाना, जिसको किसने खरीदा था? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने। उसके अलावा आईसीसी अंडर 19 टी ट्वेंटी महिलाओं का विश्व कप अभी 2023 में हुआ, पहली बार साउथ अफ्रीका में हुआ, भारत ने जीत लिया इंग्लैंड को हरा करके। अभी ICC women's cricket world cup 2022 में जो हुआ था न्यूजीलैंड में, उसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था इंग्लैंड को हरा करके। अभी आपको याद होगा ICC women's T twenty world cup 2023 जो कि साउथ अफ्रीका में ही हुआ था, उसको ऑस्ट्रेलिया ने जीता था साउथ अफ्रीका को हरा करके। और ये चैंपियनशिप अगले साल 2024 में बांग्लादेश में होगी, ये भी याद रखना। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में 100 विकेट लेने वाली वाली पहली भारतीय कौन बनी, पुरुषों में चाहे महिलाओं में बात करें, तो आंसर होगा दीप्ति शर्मा। और ये वैसे दुनिया में नवी है, नाइन्थ नंबर की है। और Women's cricketer of the year का सम्मान किसे मिला? नेट साइवर को मिला, ये इंग्लैंड की हैं। अभी राचेल है हो फ्लिंट ट्रॉफी, ये भी नेट साइवर को मिली थी, जबकि सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी मिली थी बाबर आजम को, जो कि पाकिस्तान के हैं। और men's test cricketer of the year 2022 का अवार्ड मिला था इंग्लैंड के बेन स्टोक्स को। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अच्छा, इसके अलावा एक दो प्रश्न मैं आपसे और पूछता हूं अभी Current Affairs के, जैसे कि दृष्टिहीनता नियंत्रण नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा बना, यानी कि राइट टू साइट पॉलिसी। तो आंसर होगा Rajasthan. Rajasthan right to health policy को भी लागू करने वाला पहला राज्य बन गया। अभी नेत्रहीनों के लिए भारत का पहला इंटरनेट रेडियो, जिसका नाम है रेडियो अक्ष, ये कहाँ पे लॉन्च हुआ? नागपुर में। वैसे विश्व दिवस वर्ल्ड साइट डे कब मनाते हैं? अक्टूबर के दूसरे गुरुवार को। लेकिन याद रखना, वर्ल्ड ब्रेल डे पूछे तो आंसर होगा 4 जनवरी को। तो उम्मीद करूंगा ये सारे पॉइंट्स जो हमने रिवाइज किए ये आपको याद होंगे। हम बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने संजीवनी परियोजना को शुरू किया? तो आंसर होगा हिमाचल प्रदेश। एक्चुअली में हिमाचल प्रदेश की जो अर्थव्यवस्था है, जो इकोनॉमी है, वो मुख्य रूप से कृषि और पशुपालन पर निर्भर करती है। तो इसी कारण छोटे डेयरी किसानों और पशुपालकों की आजीविका को बढ़ाने के लिए अभी राज्य सरकार ने ये संजीवनी परियोजना को शुरू किया है। तो क्या है इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य? टेलीमेडिसिन और टेक्नोलॉजी का उपयोग करते हुए किसानों को उनके घर पर सुविधाजनक और उच्च गुणवत्ता, हाई क्वालिटी वाली पशुधन देखभाल सेवाएं प्रदान करके उनका जीवन बेहतर करना, यही इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य है। तो याद रखना, अभी संजीवनी परियोजना को शुरू किया है हिमाचल प्रदेश ने। और संजीवनी से आपको याद दिला दूं, वैसे तो ये पुरानी बात है, लगभग एक डेढ़ साल पुरानी Current Affairs में ही हमने पढ़ा था जब कोविड का सीजन चल रहा था, यानी कि 2021 की ये बात है। हरियाणा सरकार ने भी एक संजीवनी परियोजना को शुरू किया था, जिसका उद्देश्य था ग्रामीण क्षेत्रों में चिकित्सा देखभाल का विस्तार करना। चलिए फिर बताइए, हाल ही में मार्च 2023 के लिए ICC men's player of the month का पुरस्कार किसने जीता? तो आंसर होगा शाकिब अल हसन ने। बांग्लादेश के ऑलराउंडर है शाकिब अल हसन, जिन्हें मार्च महीने के लिए ICC men's player of the month चुना गया। वहीं अगर महिलाओं में आप बात करोगे कि ICC women's player of the month किसे चुना गया मार्च महीने के लिए, तो रवांडा की महिला क्रिकेटर है हेनरीट इशिमवे, इनको चुना गया। फिर बताइए, अभी हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 11 अप्रैल को। तो हर साल 11 अप्रैल को नेशनल सेफ मदरहुड डे के रूप में मनाया जाता है। ये दिन कस्तूरबा गांधी जी की जयंती का दिन होता है।
अच्छा, यहाँ पे अगर मैं आपसे एक प्रश्न पूछूं कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1 जनवरी 2017 को, जिसका उद्देश्य है गर्भवती महिलाओं को उनकी बढ़ी हुई पोषण संबंधी जरूरतों को पूरा करने में मदद करना। वैसे इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे कब होता है? 21 फरवरी को होता है। चलो बताओ अभी किस राज्य ने अम्मा व बहिनी योजना को शुरू किया था? तो आंसर होगा सिक्किम ने। और अगर आपसे पूछा जाए ना कि मातृ मृत्यु दर सबसे कम किस राज्य की है, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो अंग्रेजी में बोलेंगे इसे, तो आंसर होगा केरल की है। और पूरे भारत की अगर एमएमआर की बात करेंगे तो इसमें सुधार हुआ है, कितनी हो गई है? 103 हो गई है। क्या होता है मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो या फिर मातृ मृत्यु दर, मतलब क्या होता है? 1 लाख जीवित बच्चों के जन्म पर कितनी माओं की मृत्यु हो जाती है, वही दर्शाती है, वही बताती है मातृ मृत्यु दर को या मातृ मृत्यु अनुपात, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशो। फिर बताइए, हाल ही में मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 12 अप्रैल को। तो हर साल 12 अप्रैल को international day of human space flight के रूप में मनाया जाता है। अब 12 अप्रैल को ही क्यों? क्योंकि 12 अप्रैल 1961 को, 1961 को यूरी गागरिन पृथ्वी की सफलतापूर्वक परिक्रमा करने वाले पहले व्यक्ति बने थे। मतलब पृथ्वी का चक्कर लगाने वाले पहले व्यक्ति बने थे ये, या यूं कहूं कि आउटर स्पेस में पहुंचने वाले ये पहले व्यक्ति थे। और जिस अंतरिक्ष यान में ये गए थे उसका नाम था वोस्तोक 1। ये किस देश के थे? सोवियत संघ के थे। चलिए फिर बताइए, महाराष्ट्र सरकार ये किस दिन को स्वतंत्रता वीर गौरव दिवस के रूप में मनाएगी? तो आंसर होगा 28 मई को। तो अभी महाराष्ट्र सरकार ने घोषणा की है कि 28 मई को विनायक दामोदर सावरकर की जयंती को स्वतंत्रता वीर गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा। वीर सावरकर ये एक भारतीय राजनेता, कार्यकर्ता और लेखक थे। उनका जन्म महाराष्ट्र के नासिक में ही हुआ था 28 मई 1883 यानी कि 1883 में। उनकी कुछ फेमस पुस्तकें हैं जैसे कि the Indian war of independence 1857, six glorious epochs of Indian history और हिंदुत्व हु इज अ हिंदू। तो ये ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर होगा हैदराबाद। तो फूड कॉन्क्लेव 2023 का आयोजन ये तेलंगाना के हैदराबाद में किया गया। फूड कॉन्क्लेव का उद्देश्य क्या है? वर्तमान दशक में भारतीय कृषि खाद्य क्षेत्र के विकास के लिए मुख्य चुनौतियों और अवसरों की पहचान करना।
फूड से दो तीन प्रश्न आपको और याद आएंगे, जैसे वर्ल्ड फूड डे कब मनाते हैं? 16 अक्टूबर को। क्यों? क्योंकि फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना होती है 16 अक्टूबर 1945 को। एक वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे आपको याद आएगा, 7 जून को मनाते हैं। और वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 ये जीता था सिंथिया रोसेन्सवेग ने। चलिए बताइए, राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2023 ये किस शहर में आयोजित किया गया? तो आंसर होगा लखनऊ में। कब से कब तक? 10 और 11 अप्रैल को उत्तर प्रदेश के लखनऊ में राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2023 का आयोजन किया गया। अच्छा, फिर बताइए, अप्रैल 2023 में भारत, बांग्लादेश और जापान के बीच कहां पर कनेक्टिविटी बैठक का आयोजन हुआ? तो आंसर होगा त्रिपुरा। तो अभी भारत, बांग्लादेश और जापान ने त्रिपुरा में कनेक्टिविटी बैठक का अभी आयोजन किया, जिसका उद्देश्य क्या है? कनेक्टिविटी पहलुओं की खोज करना और क्षेत्र की वाणिज्यिक क्षमता का उपयोग करना। चलिए बताइए, अप्रैल 2023 में झारखंड हाईकोर्ट के नए चीफ जस्टिस कौन बने हैं? तो आंसर होगा जस्टिस ए के सिंह। पूरा नाम है अपरेश कुमार सिंह। ये त्रिपुरा हाईकोर्ट में नए चीफ जस्टिस बन गए हैं। इन्होंने किनका स्थान लिया? अमरनाथ गौड़ का स्थान लिया। आपको याद है अभी फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन की 40वें अध्यक्ष बनी थी सुधा शिव कुमार। टीसीएस के नए सीईओ बन गए हैं के कृतिवासन। और न्यूयॉर्क कोर्ट में पहले भारतीय अमेरिकी जज बने थे अभी अरुण सुब्रमण्यन। वैसे त्रिपुरा की कैपिटल अगरतला होती है और त्रिपुरा के चीफ मिनिस्टर है मणिक शाह, गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किसे एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडीसीओ के रूप में नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा संजय अग्रवाल। तो अभी आरबीआई ने संजय अग्रवाल को एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडीसीओ के रूप में नियुक्त किया है, जबकि उत्तम टिब्रेवाल को पूर्णकालिक निदेशक के रूप में फिर से नियुक्त किया। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको जयपुर में। वैसे तो मैं आपको बता दूं, ये जो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है, पहले इसे vehicle finance company AU financiers के रूप में स्थापित किया गया था, लेकिन 19 अप्रैल 2017 को इसे स्मॉल फाइनेंस बैंक के रूप में बदल दिया गया। अभी एक्सिस सिक्योरिटीज के एमडीसीओ बने थे प्रणव हरिदासन, यूको बैंक के एमडीसीओ बने थे अश्विनी कुमार और केनरा बैंक के बने थे के सत्यनारायण राजू। ध्यान रखना ये नाम न्यूज में थे। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी भारत के सबसे उम्रदराज अरबपति का निधन हो गया, नाम बताइए। तो आंसर होगा केशव महिंद्रा। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा के मानद चेयरमैन और फोर्ब्स की अरबपतियों की सूची में शामिल सबसे उम्रदराज भारतीय अरबपति केशव महिंद्रा का भी 12 अप्रैल 2023 को निधन हो गया। वे निन्यानवे साल के थे। अच्छा, वैसे अभी महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन कौन है? तो उनके भतीजे आनंद महिंद्रा हैं। आपको बता दूं केशव महिंद्रा, इन्हें 1987 में फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला था और 2007 में अर्नेस्ट एंड यंग की ओर से लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला था। चलिए फिर बताइए, अभी अप्रैल 2023 में गरीब लोगों के डॉक्टर के नाम से मशहूर किस डॉक्टर का भी निधन हो गया? तो आंसर होगा डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी का। तो डॉक्टर जफरुल्ला चौधरी ये एक प्रसिद्ध सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यकर्ता और वैस्कुलर सर्जन थे, जिन्होंने बांग्लादेश में वंचित लोगों को किफायती और गुणवत्तापूर्ण उपचार प्रदान करने के लिए 1972 में गोनो स्वास्थ्य केंद्र की स्थापना की थी, जहां से बांग्लादेश के लोगों को सस्ती स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान की जाती है। उन्हें 1985 में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिला उनके इन कार्यों के लिए। फिर 1992 में राइट लाइवलीहुड पुरस्कार भी मिला और 1977 में बांग्लादेश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार स्वतंत्रता पुरस्कार से भी उनको सम्मानित किया गया था। उन्हें गरीबों को स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने में उनके उत्कृष्ट कार्य के लिए गरीब लोगों के डॉक्टर के रूप में उन्हें जाना जाता था। अच्छा, इसी से संबंधित एक और प्रश्न मैं आपको याद दिलाऊं, Current Affairs का ही प्रश्न है कि अभी बंगाल के एक डॉक्टर थे जिन्हें एक रुपए के डॉक्टर के नाम से मशहूर थे वो, उनका भी कुछ समय पहले निधन हो गया, उनका नाम बताओ। तो आंसर होगा सुशोभन बनर्जी। भारत की पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट आपसे पूछा जा सकता है जिनका निधन हो गया, डॉक्टर एस पद्मावती। इसी तरह से भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक का नाम बताओ जिनका भी निधन हो गया, तो आंसर होगा डॉक्टर शारदा मेनन। आपसे यह भी पूछा जा सकता है नेशनल डॉक्टर डे कब मनाते हैं, तो 1 जुलाई को। अभी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने चीफ मिनिस्टर बनाया था किसको? सर जेरेमी फरार को। ये नाम भी याद रखना। बढ़ते आगे। फिर बताइए, अभी अप्रैल 2023 में इन इकोज 2023 अंतरराष्ट्रीय युद्ध अभ्यास का आयोजन ये कहां किया गया? तो आंसर होगा ग्रीस में। तो अभी ग्रीस में ये जो अंतरराष्ट्रीय युद्ध अभ्यास है जिसका नाम है इन इकोज 2023, इसका आयोजन किया गया। इसमें विश्व के सर्वाधिक घातक लड़ाकू विमानों को शामिल किया गया। इसका आयोजन कब से कब तक? 18 अप्रैल से 8 मई 2023 तक। और इसमें कई देशों ने हिस्सा लिया जिसमें भारत भी शामिल है, जैसे Bharat, Greece, America, France, Italy, Spain वगैरह वगैरह ने इसमें हिस्सा लिया। और इसमें भारतीय वायुसेना के सुखोई थर्टी एम के आई लड़ाकू विमान ने हिस्सा लिया। चलो बताओ, अभी हाल ही में आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने? तो आंसर होगा डेविड वार्नर। तो दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान है डेविड वार्नर, जो आईपीएल में 6000 रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं। वार्नर ने यह उपलब्धि एक पैंसठ, वन सिक्सटी फाइव पारियों में पूरी की है, जबकि विराट कोहली को 6000 रन पूरा करने में 188 पारी और शिखर धवन को 199 पारियों का सामना करना पड़ा था। और बता दूं डेविड वार्नर ये तीन आईपीएल में ऑरेंज कैप भी प्राप्त कर चुके हैं। ऑरेंज कैप कब मिलती है? जो सबसे ज्यादा रन बनाते हैं। पर्पल कैप जो सबसे ज्यादा विकेट लेते हैं। तो डेविड वार्नर को 2015, 2017 और 2019 में ऑरेंज कैप मिली थी। ध्यान रखना ये। बढ़ते हैं आगे। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में चुनाव आयोग ने किसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया? तो आंसर होगा आपको। आपको मतलब आम आदमी पार्टी। तो अभी 10 अप्रैल को चुनाव आयोग ने आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दे दिया है। और इसी के साथ टीएमसी यानी कि तृणमूल कांग्रेस, एनसीपी यानी कि राष्ट्रवाद कांग्रेस पार्टी और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी सीपीआई इसका राष्ट्रीय दल का दर्जा वापस ले लिया है। तो अब याद रखना, अगर आपसे पूछे कि नवीनतम नेशनल पार्टी ये कौन सी बन गई तो आंसर होगा आप। तो चुनाव आयोग ने आपको चार राज्यों दिल्ली, गोवा, पंजाब, गुजरात में उनके चुनावी प्रदर्शन के आधार पर राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया। अभी दिल्ली और पंजाब में आप पार्टी ही है, आप जानते ही हो। अच्छा, किसी भी पार्टी को नेशनल पार्टी का दर्जा कब मिलता है? तो कोई भी दल जिसे चार राज्यों में क्षेत्रीय दल का दर्जा प्राप्त हो या कोई दल तीन अलग-अलग राज्यों को मिलाकर के लोकसभा में दो फीसदी सीटें जीतता हो, यानी कम से कम ग्यारह सीटें जीतना जरूरी है। लेकिन याद रखना तीन अलग-अलग राज्यों से मिलकर के, किसी भी एक ही राज्य से नहीं। या फिर कोई पार्टी चार लोकसभा सीटों के अलावा लोकसभा या विधानसभा चुनाव में चार राज्यों में छह फीसदी वोट हासिल करती है तो उसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिल सकता है। तो अब भारत में कितनी नेशनल पार्टी हो गई है? सिर्फ छह बची है। बीजेपी, कांग्रेस, मार्क्सवादी communist party, Bahujan Samaj party, national people's party और ये आम आदमी पार्टी। बाकी चुनाव आयोग की बात करें, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया स्थापना होती है 25 जनवरी 1950 में। इसी कारण से 25 जनवरी को आप नेशनल वोटर्स डे मनाते हो। वर्तमान में मुख्य चुनाव आयुक्त चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? राजीव कुमार है, 25वें नंबर के हैं। तो ध्यान रखना, ये पॉइंट्स बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसे मराठा उद्योग रत्न 2023 से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा नीलेश भगवान सांबरे को। तो Jijau educational and social foundation के संस्थापक हैं नीलेश भगवान सांबरे, जिन्हें अभी मराठा उद्योग रत्न 2023 से सम्मानित किया गया। तो उद्योग क्षेत्र में उनके प्रभावशाली उपलब्धियों के लिए उन्हें ये सम्मान मिला है। आप जानते हो अभी सांख्यिकी में 2023 का अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता सी आर राव ने, यानी कि international prize in statistic 2023। Young urologist of the year का अवार्ड किसने जीता? डॉक्टर नित्या अब्राहम ने। और कश्मीर की आलिया मीर को वन्यजीव संरक्षण पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया। ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे।
चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य में लीगो वेधशाला स्थापित की जाएगी? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। अब ये लीगो लीगो क्या है? ये लीगो लीगो, तो पहले तो इसकी फुल फॉर्म देखो, laser interferometer gravitational wave observatory. तो इस लीगो वेधशाला को कहाँ स्थापित किया जाएगा पहले ये ध्यान रख लो, महाराष्ट्र के हिंगोली जिले में। अब बात करें इस लीगो वेधशाला का उद्देश्य क्या है, ये क्या काम करेगा? तो स्पेस में जो गुरुत्वाकर्षण तरंगे होती है, ग्रेविटेशनल वेव्स होती है, ये उनकी स्टडी करेगा, उनका अध्ययन करेगा। और ये दुनिया में तीसरी वेधशाला होगी, पहली दो अमेरिका में है। और भारत सरकार इसे बनाएगी, इसके लिए कितनी लागत आएगी? 2600 करोड़ रुपए। वैसे तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसे बनाने के लिए 2016 में ही अमेरिका के साथ एग्रीमेंट साइन कर लिया था। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं एशिया का सबसे बड़ा 4 मीटर लिक्विड मिरर टेलीस्कोप ये कहाँ स्थापित किया गया? उत्तराखंड के देवस्थली में। तो ध्यान रखना ये पॉइंट्स बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने टेम्पो उपकरण लॉन्च किया? तो आंसर होगा नासा ने। तो अमेरिकी स्पेस कंपनी नासा ने इसे लॉन्च किया है। ये कोई सवारी वाला टेम्पो नहीं है, ये एक सैटेलाइट आप समझो। इसका फुल फॉर्म देखो पहले, तो tropospheric emission monitoring of pollution. इसे फ्लोरिडा से अभी स्पेस एक्स के फॉल्कन 9 रॉकेट के जरिए लॉन्च किया गया। इसका उद्देश्य की बात करें तो उत्तरी अमेरिका के ऊपर वायु की गुणवत्ता की जांच करेगा ये। चलिए फिर बताइए, अभी लार्सन एंड टुब्रो कंपनी के द्वारा भारत का पहला थ्री डी डाकघर भवन का निर्माण ये कहाँ पे किया जा रहा है? तो आंसर होगा बंगलुरु में। तो कर्नाटक की कैपिटल बंगलुरु में देश का पहला three D printed post office ये तैयार किया जा रहा है और इसका निर्माण लार्सन एंड टुब्रो के द्वारा किया जा रहा है। लार्सन एंड टुब्रो, याद रखना, ये भारत में थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक का उपयोग करने वाली एकमात्र कंपनी है और इस पोस्ट ऑफिस को बनाने में लगभग 25 लाख रुपए खर्च होंगे। लार्सन एंड टुब्रो की पहले बात करें, स्थापना होती 1946 में, हेडक्वार्टर मुंबई में मिलेगा, इसके अध्यक्ष है मनी भाई नाइक। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला? तो आंसर होगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश की गोंड पेंटिंग को अभी जीआई टैग मिला है। गोंड पेंटिंग ये भगवान, देवी, प्रकृति, पेड़, चंद्रमा, सूर्य आदि का प्रतिनिधित्व करने वाली हाथ से बनी एक अनूठी शैली की कला है। तो मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले का एक पाटनगढ़ गांव है जो कई गोंड कलाकारों का घर है। यहाँ पे हर घर में एक कलाकार आपको मिलेगा जिसकी कलाकृति राज्य में तो लोकप्रिय है ही सही, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मान्यता प्राप्त है। अच्छा, यहाँ पे आपको एक खन्नाट गांव भी मिलेगा जिसकी एक शारीरिक रूप से अक्षम आदिवासी महिला है, उनका नाम है नरबदिया अरमो, जो माउथ पेंटिंग बनाती है और असहाय महसूस करने वाली महिलाओं के लिए एक रोल मॉडल के रूप में काम करती है। क्या नाम है उन महिला का?
नरबदिया अरमो, इनका नाम भी ध्यान रखना। अभी मैं अगर आपसे पूछूं कि मधुबनी पेंटिंग कहाँ की है, तो ये बिहार की है, और सोहराई खोवर पेंटिंग ये झारखंड की है। फिर बताइए, अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने महंगाई राहत कैंप लगाए जाने की घोषणा की? तो आंसर होगा राजस्थान ने। तो अभी राजस्थान के मुख्यमंत्री कौन? अशोक गहलोत। इन्होंने कहा कि 24 अप्रैल से, 24 अप्रैल को हम पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं, तो इस दिन से जगह-जगह हजारों महंगाई राहत कैंप लगाए जाएंगे। और क्या होगा इन कैंपों में? तो इन कैंपों में जो लोग अपना पंजीकरण कराएंगे, जो लोग अपना रजिस्ट्रेशन कराएंगे, वो पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर, हर महीने 100 यूनिट मुफ्त बिजली और कृषि के लिए 2000 यूनिट फ्री बिजली, उसके अलावा अन्नपूर्णा पैकेट योजना, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना समेत 10 योजनाओं का लाभ ले सके।